नमस्कार बिलकुल भी नहीं होगी और नहीं कोई स्वागत होगा जितना तुम बचकर निकलोगे हम टकराएंगे तुमसे और बगावत किसको करनी है यह हक की लड़ाई है तुमसे दोस्तों आज बहुत दिन हो गए थे और बहुत दिल में गुसा भरी वी थी इन सब बातों क को लेकर के मैंने तो आज क्यों निकाल दे जाए पांस साल से हम लोग मोदी जी के मन की बात सुन रहे हैं आज वक्त है कि यह बात मोदी जी के मन तक पहुंचनी चाहिए आज हमारे मन की बात मोदी जी तक पहुंचते रही है आज पहली बार में यह रिक्वेस्ट कर रहा जहां वह दोर है जहां वह इंट वाघ्धाえता है आपके बार मिटी सरकार हां सब्सक्ण कुछ अज के नाम है दीग पर कें में दिआ पिछले तीन चार साहर से मैं लगातार में जी इंटर्विव कर रहा हो और देख नहीं अच्छर परिदान मंतर हैं लेकिन मोदी जी ने किसी वी वीडियो में किसी वी इंतर्वीo में रोजगार की बात नी की, रोजगार से वो बचते जा रहेया हैं और मोदी जी ये कहते ह हके हमारा देश युभाओं के हाथ में होगा,ijuana वश्छ राख yukwag हो रहे हैं प्राइवेट नौगरी भी नहीं मिलती सरकारी नौगरी भी नहीं है क्या हमें नहीं लगता कि सरकार को ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए कि वह देखे कि अगर सौ लोग ग्रेजुएट हो रहे हैं तो उसमें कितने लोग ऐसे बच जिनको रोजगार की जरुवत है स्सी यूपीएस्टी के थुरू आप बताईए यूपीएस्टी में हजार वेकेंजी आती है चलिए बहुत अच्छा चल रहा है एक स्सी जिसके बारे में लोगों को नहीं पता हो तो मैं आज बता दूं स्सी की इतनी दूर दसाह मोधी जी आपने अगर इंटर्विव आलत यह हैं कि 2017 का रिजल्ट फाइनली हुआ यह तक हमें नहीं पता कि पेपर कैंसल होगा नहीं होगा किस कगार पे खड़ा हुआ है पेपर दो हजार अठारे का पेपर चार जून से प्लांड है लेकिन आज भी आप किसी बच्चे को पूछो कि तुमारा पेपर कब से उस और एसा सुने में आता है आज वाले ज्यस्ताब न्हीं आए आज एरिंग ती तो आज बकील साब नीआ इंडिया पहली बात तो इंडीयों की p开始 होनी चीह और कुसीमियों की प्राइवर्टी नहीं हुई कोई बात नहीं तो डिटेल इंडिया का मतलब क्या है क्यों एक एक सुप्रेम कोड में बड़ी इसक्रीन नहीं लगवाई आ सकती कि अगर कोई इंसान अवेलेवल नहीं है तो उस्ते डारेक्ट कॉन्परेंस पर बात कि जा सके पता ही आप मौधी जी इतने बीदेश दोर हैं कर रहा है मुझे समझ में या आता कि डिटेल इंडिया का यूज जो मोदी जी मैं कुछ मेरे पिता जी कुछ गलत कर रहे हैं तो मुझे उनसे सिकायद करने का हाग है आज देश में ऐसा हो रहा है कि जो भी मोदी जी के खिलाब बोलता है लोग के ते हैं तुमारे पास option क्या है मोदी जी को कुछ ATने की बात हैं जो सिकायध मोदी जी इतनी तुमाम बड़ीपाता हैं लेकिन वो कभी रोजगार पर बात ने जाए निम्यार मेरे बहुता है अब बना प्रसियों से खते नहीं पासां początku में प्लिपा यदिन हैं तो पारी बबेस से जाएगा का फिर लोग कहतेते हैं कि अरे आप इलिजी वली नहीं हो आप में उतना टेलेंट दी नहीं है अगर टेलेंट नहीं है तो बच्चा गिरिजुएट कैसे कर लेता है आप उसे फेल क्यों नहीं करते है आप दसमी के बादी मोदी जी ने बहुत अ इस तर से उठाओं वो नहीं समझते कि जनता को कैसी बात समझ में आएंगी क्या वो बातें के लिए नहीं बोल सकते हर बात का एक्स्प्लेनेशन बात में आएगा मोदी जब भी अपने किसी इंटर्वी में बात करते हैं तो अपनी चाय वाली बेचने वाली बात को से आप भी तो पी-एम बने ना आपकी भी तो इच्छा हैं बड़ी थी ऐसे हर आदमी की बड़ी है मोदी जी आप से हाथ जोड के बिंती है एक ही बिंती है कि आप रोजगार पे कुछ बोलो कुछ बात करो इस देस का युबा बहुत परिशान है बहुत दुखी है इस दिल क का दर्द आप नहीं समझ सकते कौन समझेगा आप पी-एम किसे सिकायत करें किसे कहें बताइए आज देश में कोई आंदोलन हम नहीं कर सकते बाई इतनी तगडी ताना साहिए कि आप कुछ कर ही नहीं सकते आपको फसा दिया जाएगा तो कैसे अपने दिल की बात कहें कैसे अब दूसरी बात मोदी जी हर बात में यह कह देते हैं उन्होंने बहुत अच्छा नारा निकाला भी मिलको तो इस बात पर बड़ी असी आई कि चौकिदा नरिंदर मोदी आप देश की इतनी सम्मानित पोष्ट में लोग आपको इतनी रेस्पेक्ट करते और आप ऐसे काम करने बताइए चौकिदा नरिंदर मोदी क्या सेंस बनता है आप कहते हैं कि मैं भारत की प्रतिष्टा को बिदेशों में बढ़ा रहा हूं अगर कोई बिदेश का बंदा चौकिदार का मतलब इंटरनेट पर डिक्सिनरी में सर्च करता है तो एक सेक्योर्टी गार्ड के ल करती है तो जाहिज है कोई बात नहीं उसका भी अपना अलग तरीका है दूसरी बात आप भी इतने शौर थे जनता भी इतनी शौर थी कि कुछ भी कर लो आएगा मोदी जब पताई थी तो 9000 करोड रुपे चुनाम में क्यों खर्च करने थे आप यही देश के उबाद देत बहुत मुश्किल हो जाएगी समालना आपको पता नहीं जिस दिन बिरोजगारी बिस्पोर्ट होगा तब क्या होगा अभी आप इस शीच को बहुत हलके में ले रहे हैं आप कुछ आप खुद देख लिजिए आप पता तो करिए कि आपके SSC के हालत क्या है आप एसे सी के पूछे तो सही आप अपनी टीम को बोलियो तो सही कि हालत क्या है कि 2017 का पेपर अभी तक के लियर नहीं है मोदी जी किसको पढ़ाएं क्या करें हम तो टीचर थे आप कहते हैं कि कुछ रोजगार डून लीजे हमने रोजगार डून लिया था हम टीचर थे अब बताई किसक बात के लिए पढ़ाएं और क्यों पढ़ाएं मुझे आप बताईए कोई मतलब है पढ़ाने का क्या करें हम हमारा भविष्ट भी घतरे में और आप रोजगार पे कुछ बोलते नहीं आपने इतने बड़े बड़े इंटर्विव दिये अब तो मीडिया चैनल भी इस पर क चालेश परसेंट जुबा है जो नौकरी के लिए बटा करा है तलास और आपको क्या लगते हैं कि जरूत नहीं कुछ लोग कहेंगे नौकरी के जरूत नहीं तो बाद में बनाया जाता है जब आप सीडियस का भी एक्जाम देते हैं तो उस वक्त आपके बास ओफीसर लाइ हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं लाई जा सकते हैं नहीं लाई जा सकते हैं बात को समझ रहे हैं बहुत ही दुख है इतना फ्रेस्टेशन हमें हो गई है बच्चों का तो पूछे मत रोज इतनी चिट्टियां हमारे पास आती है इतनी चिट्टियां रोज हमारे पास आती है जि को निजये दिए दिए करें तो करें किया और हमारी प्रशाजन शंता में बाके लोगों की जरुवत है हमारी न्याई विवस्था में लोगों की जरुवत है आज मुझे लगता है कि एक ब्लॉक लेवल पर को ठोट होना चाहिए हड डिसीजन मुझी जी भगवान का रहम खाई है आप आपको पता है लोग आपको कितना प्यार करते हैं लोग अंदवक्त बने हुए आपके लिए तो आप इस इसका गलत फाइदा मत उठाइए थोड़ा बात तो लोगों के लिए करिए कम से कम इस देश के युबाओं के लिए करिए आपको जरूत नहीं रहुल गांधि के बारे में बोले कि क्या जरूत पढ़ी आपको आप रहुल गांधि को पी.m. उमीदवार की रूप में देखते है दो बहुत गलत देखते यह जंता देखती है है राहूल गांधि वॅ इंसान है जिस्के दो बार मौका मिलने की बाद तो मोदी जी आपसे यही रिक्वेस्ट है हमारी और हाथ जोड के बिंती है यह वीडियो उन तक पहुचना चाहिए कि यहां हालात बहुत खराब है मुखरजी नगर में जो संस्ताइं दो ही थी जो इसका एक्जाम कराती है आप देख लिए किसी भी राज्य में कोई भी एक् हर एक्जाम एक बार कैंसल हो रहा हमारी सिच्चा विवस्ता इतनी खराब हो चुकी है जिसकी कोई हद नहीं हर पेपर आउट हो जाता है अब बच्चों को भरोसा नहीं रहा आगे आने टाइम में क्या इस्तिती होगी यह हमें धिख रहा है आगे आने वाले टाइम में लो बहुत ही बुरी समस्या देश में हो गई है रोजगार को लेकर के और इस पर मोदी जी आपको जवाब देना पड़ेगा और आपको बात करनी पड़ेगी नहीं तो यह इस देश का युबा सड़कों पर उतरेगा और अंदोलन करेगा और बहुत मुश्किल हो जाई उस वक्त और आपको सब बहुत प्यार करते हैं आपने देखा होगा लोग आपको कैसे आपकी अंदभक्ति करते हैं मोदी शरकार मोदी शरकार तो आपको लगता कि बगवान आप पर रहम कर रहा है आपको इस दीश का बदला चुकाना चाहिए लोगों के साथ अच्छा करके और आप महागडवन्दन की बात करें अपने चुनाम में क्यों कर रहें आप यह सब आप तो अपनी पॉलसी बताइए कि मैं दुबारा आ रहा हूं और ऐसा ऐसा करूंगा जरूती नहीं आपको आपको तो प्रमोशन की भी जरूत नहीं आपको दूसरे लोगों की कमिया तो उ इतनी भी खामिया हैं आप एक बार पूछे मैं आपको बता रहा हूं है ससी में बहुत बुरे हालात हैं 2017 का पेपर आज 2019 तक के लिए नहीं हुआ और एक और नया एक नया ट्रेंड और चला है 2000 बारे के बाद लोग गलत कुशन डालके बच्चों से पैसे बसूल रहे हैं सर लोगों से गलतिया पर रहा हुआ। यहां कि बहुत गलत डिसा में जा रहा है थेसा आप कैंगे कि कैसे क्राइन बड़ रहा है fireplace लोगों से गलतिया हु रही है क्या करेगा इंसान जब ऐसे आला तो ए सुन है और अलात औरे रिक्वेश्ट यो थे आप से नहीं ये मुश लोगों से भी रिक्वेस्ट जो वीडियो देख रहे हैं कि जब भी वो किसी सवा में जाते हैं तो मोदी जी से सवाल जरूर पूछें कि आपने रोजगार पर क्या करना है इस बार तो आपने कोई बात ही नहीं कि पिछली बार जब आप आए थे आपने का एक टैग लाइन थ करेंगे आप इस बात पर कुछ बोली नहीं थे जबकि आपके पास ऐसा नहीं है वक्त की कमी अभी आपने एक नॉन पॉलिटिकल इंटर्विव दिया जिसमें इतनी बिनावजय की बात है कि आप आम कैसे खाते हैं ठीक है आप एक सेलिविटी है इस बातने सुनना हमें भी आपके अच्छा लगता है हम भी जानना चाते हैं कि यह तरीका कैसा है लेकिन काम की बातों पर भी तो आप दो बात करिये हैं बताई है और मुझे लगता है कि आप इस बात को बहुत पॉजिटिव लिंगे और जरूर समझेंगे ठीक है और मेरी सब लोगों से रिक्वेस् आप सरकार के बाद जो पहुछ रहा है। सारी चीजें डबल हो गई हैं तो यह अगर कोई कहता आईगी और दूसरी बात लोग यह भी ना कहें कि मैं बदलाब चाहता हूं बिलकुल भी नहीं चाहता मैं अपने पिता जी से भी शिकाहित कर सकता हूं अगर वह गलत कर रहे ह ना कि मैं उनको बदलने की बात कर रहा हूं मेरी सिकायत है यह मोदी जी से और रिक्वेस्ट भी है कि इस बात पर जरूर गौर फर्माएं ठीक है चलिए नमस्कार थेंक्यू वेरी मुद्ट